हेलो एवरिवान गुड मॉर्निंग स्वागत करती हूं आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल में तो अब आज मैं आ गई हूं एक बड़ी हासी रेसिपी लेकर आप सभी की भी चार्ज में गोल गप्पी की रेसिपी लेकर आई हूं तो जैसे क्या आपको दिख रहा होगा कि बहुत ही बड़ी है अग्दम मार्केट जैसे फुले फुले गोल गप्पे तियार हुए है आटे के गोल गप्पे मॉस्ट ओब दी सभी के फैबरेट होते हैं मुझे नहीं लगता कि कोई भी इन्हें ना खाना पसंद करता होगा हर किसी के फैबरेट होते हैं और जब भ चली देख लेते हैं किस तरी किसे बनाएं मैंने इस आपकोुरी शीर मार थे जब हो जाएं चली जिस्क्राइब शोड़ा सबसे ले बाषियो गठीकोर में ने नहीं नमक दालना है नहीं चिटने डालना है, सिर्फ थोड़ा सा बेाटिंग प greasy bit work.. गोलोजंद गॉलिपपय की दो अथरीविपकर दो नदेला हैं video should find the fryt ? तो आपको बुलगपय की अजिए जो पताता है.. gefक Rapid गोलोजंद बोलती तरीक से अगर आप नमक डालेंगे तो आपके गुलगों पर पूरियों के जैसे मुलाइब मन जाएंगे तो यह देखिए बिल्कुल टाइट आटा मैंने लगा लिया है अब हम क्या करेंगे इस आटे को ढगकर 15 मिनिट के लिए कम से कम रैष्ट के लिए रख देंगे तो यहां पर यह मैंने टाइट आटा लगा लिया है अब हम क्या करेंगे इसे कोटन का कपडा लेंगे और उसे अच्छे से इसको लपेट देंगे आटे को इस तरीके से और रख देंगे 15-20 मिनिट के लिए रैच्ट करने के लिए अब 15-20 मिनिट के पाद देखिए मारा आट तो अब उन्हें क्या करेंगे इस तरीके से अच्छे से मसल लेंगे और इसको मुलाइम कर लेंगे जिससे कि जब गोलकप्पों में क्रेक नहीं हो गए अब इसके आटा मैंने तियार कर लिया है अब इसके बहुत ही छोटे-छोटे से लोई यह तो लेंगे इस तरीक जब लोई पहले तो उससे क्या होता है मतलब एक जैसे ना मोटे न पतले तो यहां पर मैंने सारी लोगियां तोड़ ली है अब हम क्या करेंगे इनकी बोल्स बना लेंगे छोटी छोटी यह देखिए इस तरीके से इनकी पेड़े बना लेंगे पेड़े बनाने कि पार इनको हम पूरिय की शेप देदें यह देखिए अब हमने एक पॉलोथिन ले लिया है हम क्या करेंगे कि गोलगप्पो को बना कर बीच में रख लेंगे उपर भी पूलातिन होगे और नीचे भी जिससे की यह सूखेंगे नहीं और हम एक साथ सारे गोलगप्पे तलेंगे तो यह देखिए आपको क्या करना है चैनले दूंगे आपको बेलन को बीच में ह 카ण обс़ा से किनारों की तरफ से अच्छे शे वेला अधे मौटा रख वो कोई बात नहीं यह देखिए इस तरीके से में सारे गॉलक पुप को शेप देदें के बैसे तो आटा इसका इतना टाइट होता है कि गॉलक प्पर आपके बेना चिकनाई लगाई भी बनेगे अगर नहीं बन रहे हैं तो हल्की सी चिकनाई लगा लेजे आप देखिए इस तरीके से पननी से और कपड़े से कवर कर देंगे जिसे के गोलगपे ब्लुक्ल भी सूखे नहीं अब हमें एक फ्राय पैन ले लेंगे और इसमें चड़ा देल तो यहां पर मैंने सर्सुका देल चड़ा दिया है कि चिकनै आपकी कढ़ए में म因कोने चाहिए कि आपके गोलगपे एकदम बढ़िया से इसमें डोब जाएं 151 चिकनाई कम निए रहने जाहिए तो यहां पर देखे हैं इस चीकनै ko अच्छे में से लेंगे क्योंकि गोल गप्पे की जो चिकनाई है वो हल्की भी ठड़नी नहीं होने चाहिए तेज कड़ाई में हमें गोलगपा को डालना है तो दालती ही एक्दम फूल जाएंगे यह देखिए पूल गए ने सारे गोलगप्पे अदेगा कि जब आप इस तरीकिसे गोलगप्पे बनाएंगे कभी आपके गोलगप्पे पनाने में आपको कोई प्रोब्लम ही आएगी गोलगप्पे बिल्कुल मार्केट के जैसे क्रिस्पी और एक्दम फूले फूले बनेगी यह अफिछ ब्रखनने के बाद में रखने जब भर फ़र हमारे दियार हो गे आइप प्लेट है और उसके बाद हम गोलगपे सर्व करेंगे तो इसी तरीके से मैं अपने सारे गोलगपे तियार कर लूँगी तो इस सारे गोलगपे मेरे तियार हो गए है अब हम इन गोलगपे को जब बिल्कुल ठंडे हो जाएंगे उसकी बाद सर्व करेंगे तो आप चाहें तो इन्हें दही सोट के साथ भी खा सकते हैं चाहें तो पानी के साथ भी तो आप सभी को आज की मेरे वीडियो कैसी लगी कमेंट बोक्स में जарूर बतैएगा ॅगर वीडियो पसंद आthm यूज तो वीडियो को like कीजीगा अगर चैनल पर नहीं है चैनल को subscribe नहीं किया है तो चैनल को subscribe कीजिगा तो कल फिर मिलेंगे एक नए वीडियो नए रैसिपिक साथ तब तक के लिए बावाय टेक एर थैंक यू सो मच अबस तक के लिए हुआ है? कर दो कर दो का दो हुआ है?